नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट और केंद्र सरकार ने जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल या फिर पब्लिक व्हीकल के लिए जो स्पीड लिमिट तय किया है वो कितना है, और हम लोगों के पास जो व्हीकल है हमारे व्हीकल की क्या स्पीड है और हम किस स्पीड से चल सकते हैं कौन से रोड पे। तो दोस्तों आज मैं इसी चीज़ पे बात करने वाला हूं। तो आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबा देना, जो कि जब भी मैं इस चैनल पर नई वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों के पास जल्दी जल्दी आ सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों दो हज़ार इक्कीस ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट और केंद्र सरकार ने मिलकर के जो अभी नए रूल बनाए हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो या फिर प्राइवेट ट्रांसपोर्ट हो, तो दोस्तों इन सब चीज़ के लिए एक स्पीड लिमिट तय किया गया है सभी व्हीकल के लिए, जो कि आपको पता होना चाहिए। आपके पास अगर कोई व्हीकल है, टू व्हीलर चाहे फोर व्हीलर हो, तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी गाड़ी की स्पीड कितनी है और आप किस स्पीड से चल सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करूंगा Ola uber में जो चलती है लाइट वेट गाड़ियां होती हैं, जो कि छोटी टैक्सी होती है, उनके बारे में बात करूंगा। उनकी जो स्पीड है नॉर्म जो हाईवे पे पचास से साठ की कर दी गई है, जो कि पहले चालीस थी और अब आपको बता दूं वो पचास से साठ हो गया है। और जो कुछ सड़कों पे अभी भी चालीस की स्पीड है और भीड़ भाड़ इलाका जैसे बाजार हो गया, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा हो गया या फिर स्कूल हो गया, इसके नज़दीक जो छोटे सड़कें होते हैं, इन सड़कों पे कई जगह पे तीस की स्पीड भी है अभी। तो दोस्तों हमें इसी स्पीड के हिसाब से चलना है, इससे ऊपर नहीं चलना है। अगर आप इससे ऊपर चलते हैं तो आपका चालान हो सकता है या फिर कोई सजा का प्रावधान है तो उसको भुगतना पड़ सकता है। अब दोस्तों बात करेंगे टू व्हीलर के बारे में, जो कि स्कूटी और मोटरसाइकिल होता है। दोस्तों इनके लिए भी इस बार स्पीड लिमिट तय किया गया है। अगर आप हाईवे पे चल रहे हैं तो पचास से साठ की स्पीड इनकी भी है और ये भी इसी स्पीड में चलेंगे। अगर इससे ऊपर की स्पीड चलते हैं तो इनका भी चालान होगा और सजा का प्रावधान इनका भी है। तो दोस्तों अब बात करेंगे बस और ट्रक के बारे में, जो कि हैवी व्हीकल होते हैं और बड़ी बड़ी गाड़ियां होती है। दोस्तों उनकी जो स्पीड लिमिट तय किया गया है वो चालीस की स्पीड है, पहले भी इतनी थी और अभी भी चालीस की रखी गई है और ये चालीस की स्पीड से ऊपर चलेंगे तो इनका भी चालान हो सकता है। तो दोस्तों ये सभी लागू जो नए नियम जो आए हैं ग्यारह जून दो हज़ार इक्कीस से लागू हो गया है, जो कि दो दिन पहले अभी निकला है, वो ग्यारह तारीख से ये लागू हो गया है। तो दोस्तों अगर आप रोड पे चलते हैं तो इसी स्पीड पे चलें, इससे स्पीड ऊपर ना चले, नहीं तो चालान हो सकता है आपका। अब दोस्तों बात करेंगे क्या अगर हम इससे स्पीड ज़्यादा चलते हैं, अगर एक दो पॉइंट ऊपर हो जाता है तो क्या हमारा चालान होगा। तो दोस्तों अब इसी भी बात करेंगे और बताना चाहूँगा कि अगर आप स्पीड लिमिट जैसे मान लो आपकी पचास है और पचास से आप बावन होते हैं तब आपका माफ़ हो सकता है, जो कि गवर्नमेंट ने साफ साफ लिख के बताया है कि इन स्पीड के ऊपर जो चलता है उनके पाँच परसेंट भी ऊपर हुआ तो माफ़ कर सकते हैं, लेकिन पाँच परसेंट से ऊपर आप स्पीड लिमिट तय जितनी भी है उससे पाँच परसेंट से ऊपर जाते हैं तो आपका चालान माफ़ नहीं होगा और जो भी चालान हो या फिर कोई सजा हो, वो आपको भुगतने पड़ेंगे। तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप नॉर्मल स्पीड में चलें और जो गवर्नमेंट ने तय किया है स्पीड लिमिट उसी लिमिट में चलें। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही था, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।